ऑल राइट, नमस्कार बच्चों, आपका इस वीडियो में स्वागत है। इस वीडियो को शुरू करने से पहले मैं आपसे कुछ बात करना चाहूँगा और वो बात बेसिकली मेडिकल Career के बारे में है। देखिए, आप, अ, मेडिकल Career क्यों ले रहे हैं ये बहुत इंपॉर्टेंट है, और मेडिकल Career के अंदर आपको जो बेसिक ट्रेट चाहिए लाइफ के अंदर वो है सेल्फ डिसिप्लिन का। अगर आपके अंदर सेल्फ डिसिप्लिन है तो मेडिकल Career बहुत अच्छा है। दूसरी चीज़ मेडिकल Career में बहुत इंपॉर्टेंट है वो है दूसरों के लिए चिंता करना। ये एक बहुत अच्छे डॉक्टर की निशानी है जो दूसरों के लिए चिंता करता है। तो दो बातें, सेल्फ डिसिप्लिन, दूसरा दूसरों के लिए चिंता करना। इस तरह के लोग मेडिकल प्रोफेशन के लिए बहुत अच्छे हैं। लेकिन एक कैटेगरी ऑफ स्टूडेंट है या पेरेंट्स हैं जो अपने बच्चों को मेडिकल Career की तरफ धकेलना चाहते हैं क्योंकि उसके अंदर सिर्फ पैसा दिखता है, पैसा बहुत है उसके अंदर। लेकिन ध्यान रखें, अगर आप सिर्फ पैसे के लिए मेडिकल Career के अंदर जा रहे हैं तो आपको बहुत डिसअपॉइंटमेंट होगी, क्योंकि आपको दिखेगा कि आपसे भी ज़्यादा लोग पैसे कमा रहे हैं दूसरी लाइन के अंदर। लेकिन अगर मेडिकल Career के अंदर आपका ध्यान दूसरों के प्रति है, आप दूसरों के प्रति बहुत, अ, एम्पैथी रखते हैं, आप, अ, इलाज करना और आपका पैशन है कि नए-नए केसेस आएँगे, आप नए-नए केसेस को सॉल्व करेंगे और आपको उससे सेटिस्फेक्शन बहुत मिलेगी और आप में एक सेल्फ डिसिप्लिन है, क्योंकि आप अगर डिसिप्लिन नहीं है तो ना तो केवल आप नीट की तैयारी यू नो आपके लिए बहुत मुश्किल हो जाएगी, बोर्ड भी बड़ी मुश्किल से कर पाएँगे, आप मेडिकल तो बहुत दूर की बात है। तो सेल्फ डिसिप्लिन एक पहली निशानी है कि आप अच्छे डॉक्टर बन सकते हैं। नीट के दौरान अब कोविड आया था और कोविड के टाइम पे सबसे ज़्यादा नुकसान क्या हुआ है? सेल्फ डिसिप्लिन का लॉस हुआ है। ज़्यादातर बच्चे जो हैं वो अब डिसिप्लिन छोड़ चुके हैं, लेकिन जो सेल्फ डिसिप्लिन बहुत हैं, शुरू से ही हैं, जिनको पाला पोसा वैसे गया तो वो काफ़ी हद तक अभी भी कंट्रोल में है। लेकिन majority of the student community जो है वो सेल्फ डिसिप्लिन खो बैठी है। और ये सेल्फ डिसिप्लिन खोना जो है सिर्फ, अ, स्टूडेंट के लिए नहीं है, ये हर आम आदमी के लिए है जो अब घर के अंदर बंद है, जो अफोर्ड कर सकता है, और जो अफोर्ड नहीं कर सकते वो बेचारे जो हैं वो अपना सड़कों पे घूम रहे हैं अपनी रोजी रोटी के लिए। तो सबसे इंपॉर्टेंट क्या है कि हमें अब कोविड के टाइम पे सेल्फ डिसिप्लिन वापस लाना है। हमें बेसिकली अपने आप को दोबारा अपने पैरों पे खड़ा करना है और, अ, खुद सुबह उठना है, खुद अपना बेड लगाना है, खुद हमें अपने सारे काम करना शुरू कर देने चाहिए। स्कूल भी खुल गया है, ये बहुत मुश्किल है क्योंकि आपका डिसिप्लिन घर के अंदर बिल्कुल छूट गया था और अब आप बाहर जा रहे हैं तो आपको सुबह उठना पड़ेगा, आपको होमवर्क करना पड़ेगा, आपको लैब करना पड़ेगा और आपका अब सामना होगा पेपर से, फिजिक्स के पेपर से। और फिजिक्स के लिए तो आपको मालूम ही है कि फिजिक्स समझ नहीं आए आए, तो क्या करें कि फिजिक्स समझ में आए? सबसे पहले आप अपना सेल्फ डिसिप्लिन वापस लाइए। और सेल्फ डिसिप्लिन आएगा कैसे? क्योंकि आप एक अच्छे डॉक्टर बनना चाहते हैं। जो अच्छा डॉक्टर बनना चाहता है, जो पेशेंट के बारे में चिंता कर सकता है, उसके पास एक गोल है। अगर आपके पास गोल्स हैं तो डिसिप्लिन आना बहुत मुश्किल नहीं है। तो अपने पुराने सपने को, उसको साकार करने के लिए उसको जगाइए। ध्यान से रोज 10 मिनट 15 मिनट अपने पेरेंट्स से, अपने अंकल से, कुछ फैमिली मेंबर से, बहन से, भाई से, पड़ोस में कोई बढ़िया आदमी हो, उनसे डिस्कस करिए अपने करियर गोल्स के बारे में कि गोल्स क्या हमारे करियर गोल्स कोविड से पहले थे और वो वापस जो है हमारे दिमाग में वैनिश हो गए हैं, उनको दोबारा से रिवाइव करिए। तो उम्मीद करता हूँ आपको ये टिप जो है सेल्फ डिसिप्लिन के बारे में और डॉक्टर बनना किन के लिए बेनिफिशियल होगा और किन के लिए बेनिफिशियल नहीं होगा। पैसा डेफिनेटली आएगा, लेकिन सिर्फ पैसे के लिए डॉक्टर बन रहे हैं तो बहुत डिसअपॉइंटमेंट होने वाली है। अगर दूसरों के लिए ट्रीटमेंट करने वाले हैं, चिंता करते हैं और सेल्फ डिसिप्लिन्ड है, तो आप इस प्रोफेशन के अंदर सबसे खुश इंसान होंगे। तो एक बहुत अच्छा करियर आपकी वेट कर रहा है। कोविड का टाइम अब समाप्त हो रहा है और उम्मीद करते हैं बिल्कुल ख़त्म हो जाएगा जैसे जैसे ये टाइम बढ़ेगा और चीज़ें नॉर्मल हो जाएंगी। अपने सेल्फ डिसिप्लिन को भी नॉर्मल करिए।